नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव रिसेट लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, बताना चाहेंगे आज के इस सेशन में हम Hindi अनुवाद इस श्रृंखला के अंतर्गत चर्चा करेंगे अपने अहम विषय पर। विषय है Natya Anuvaad ki Pravidhi, Prakriya aur Samasyaen. और इस खास सेशन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Vineeta Kumari. Doctor Vineeta Kumari associate professor हैं स्वामी श्रद्धानंद कॉलेज के Hindi विभाग में। तो आइए इनका स्वागत करते हैं और Natya Anuvaad ki Pravidhi, Prakriya aur Samasyaen इस विषय पर जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर विनीता कुमारी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Geetika. मित्रों, जो हमारी अनुवाद की श्रृंखला चल रही है, इस श्रृंखला के अंतर्गत हमारा मूल विषय अनुवाद से रहता है। आज हमारी चर्चा का विषय रहेगा सृजनात्मक साहित्य के अनुवाद, और सृजनात्मक साहित्य के अंतर्गत भी नाट्य अनुवाद से संबंधित। सामान्य अनुवाद में और सृजनात्मक साहित्य के अनुवाद में बहुत अंतर होता है। जब सृजनात्मक साहित्य के अनुवाद की बात की जाती है तो उसके अंतर्गत कविता का अनुवाद, कहानी का अनुवाद, उपन्यास का अनुवाद, नाटकों का अनुवाद, इस तरह से अनेक विधाओं के अनुवाद की बात की जाती है। पिछली बार हमने काव्यानुवाद की समस्याओं पर चर्चा की थी। आज हम उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए नाट्यानुवाद की क्या प्रविधि है, उसकी क्या प्रक्रिया है और नाट्यानुवाद करते समय किन किन समस्याओं का हमें सामना करना पड़ता है, इस पर चर्चा करेंगे। आज हमारा मुख्य केंद्र का ये विषय रहेगा। मित्रों, किसी भी साहित्यिक विधा का अनुवाद करना सरल कार्य नहीं है और अनुवाद कार्य को इसीलिए पुनर्सृजन, अनुसृजन, अनुरचना या परकाया प्रवेश कहा जाता है। कोई विद्वान उसको साहित्यिक पुनर्जीवन तक कह देते हैं। जो मूल रचनाकार है, चाहे वो नाटककार है या कवि है, वह जब रचना करता है तो उसके अपने मौलिक भाव, उसके अपने विचार, उसका चिंतन, वह उस अपने अंतर के भाव जगत को रचना के रूप में सृजन करता है। तो वो जो अपने अमूर्त भाव जगत को मूर्त रूप प्रदान करता है वह सृजन कहलाता है। और मूल रचनाकार के भाव को विचार और उसके चिंतन के साथ तादात्म्य स्थापित करते हुए अनुवादक उसका पुनर्सृजन करता है। तो अनुवादक जब पुनर्सृजन करता है तो अनुवादक के लिए दोनों भाषाओं का स्रोत भाषा का भी और लक्ष्य भाषा का भी, दोनों भाषाओं का ज्ञान होना अनिवार्य। केवल ज्ञान ही नहीं, दोनों भाषाओं पर पूरी पकड़ होनी अनिवार्य है। जबकि मूल रचनाकार, वो नाटककार जो मूल है, जो मूल रचना कर रहा है, उसके लिए एक ही भाषा का ज्ञान होना पर्याप्त है, क्योंकि मूल उसमें भाव है, विचार है। परंतु अनुवादक के लिए स्रोत भाषा के साथ-साथ लक्ष्य भाषा पर अधिकार होना अनिवार्य है। और मूल कृति के सृजन में जो सुख, जो आनंद रचनाकार को प्राप्त होता है, उसी तरह का आनंद, उसी तरह का सुख अनुवादक को उस रचना के साथ तादात्म्य स्थापित करते हुए, पुनर्सृजन करते हुए, पुनः अनुवाद के रूप में प्रस्तुत करते हुए होता है। तो अनुवाद उस भाव जगत में तादात्म्य स्थापित कर लक्ष्य भाषा में उसकी पुनर्सृष्टि करता है। इस प्रकार अनुवादक का दायित्व दोहरा हो जाता है। एक और उसके लिए स्रोत भाषा महत्वपूर्ण है और दूसरी ओर उसके लिए लक्ष्य भाषा भी महत्वपूर्ण है। अब स्रोत भाषा में जो भाव है, उसमें जो रचनाकार का चिंतन है, उसकी जो सोच है, वो कृति में बनी रहे, उसमें कहीं कोई विच्छेद ना हो, उसकी भाषा का स्वरूप वही रहे जो मूल भाषा का है, जो स्रोत भाषा का है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए नाट्यानुवाद करते हुए अनुवादक एक प्रविधि को, एक प्रक्रिया को अपनाता है। तो अभी हम उसी प्रविधि की चर्चा करेंगे। सबसे पहले आता है कि अनुवादक मूल रचना का चयन करना उसका पहला दायित्व हो जाता है। प्रविधि का पहली तकनीक यही है कि मूल रचना का चयन। अब मूल रचना जिस नाटक का अनुवाद करना है वो कौन से नाटक का अनुवाद करे, ये महत्वपूर्ण है। और इसके लिए सबसे आवश्यक हो जाता है अनुवादक की रुचि, अनुवादक की प्रतिभा और उसकी विषय में प्रवीणता। कि अनुवादक की रुचि किस साहित्यिक विधा में है। अगर कविता में है तो वो कविता का अनुवाद करे, कहानी में है तो वो कहानी का अनुवाद करे। अगर वो नाटक का अनुवाद कर रहा है, नाटक में उसकी रुचि है, तो नाटकों में भी कौन से नाटकों की, साहित्यिक नाटक भी अनेक तरह के हो जाते हैं, अनेक प्रकार के, राजनीतिक नाटक भी हैं, सामाजिक नाटक भी हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाटक, अमूर्त नाटक भी हैं, मनोविज्ञान परक नाटक भी हैं। तो उसका किस बेरुचि है, कौन सी रचना का वो चयन करे जिसका वे अनुवाद अच्छी प्रकार से भली भांति कर सकता है। दूसरे उसके लिए आवश्यक है उसकी प्रतिभा।
नाटक के अनुवादक हर कोई नहीं हो सकता, जिसका नाटक में रुचि होने के साथ-साथ नाटक के अनुवाद करने की प्रतिभा भी उसमें है और विषय में प्रवीणता। अगर उसे उस विषय का संपूर्ण रूप से ज्ञान है तभी वे उसका सही अनुवाद कर सकता है। उसे पता है अगर कि रंग निर्देश क्या है, अभिनेता के लिए क्या आवश्यक है, शिल्पगत क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है, तो नाटक के विषय का अगर उसे ज्ञान है, उसकी उसमें प्रवीणता है, तभी वह नाटक का अनुवाद करने में समर्थ हो सकता है। तो मूल रचना के चयन में दूसरा जो पहलू है वो ध्यान में रखना है कि जो मूल कृति जिसका अनुवाद वे करने जा रहा है वह कृति सफल होनी चाहिए, लोकप्रिय कृति हो और महान कवि द्वारा रचित एक कालजयी रचना हो। किसी भी कृति का अनुवाद करने का लाभ नहीं है, अनुवाद करने के लिए अनुवाद करना इससे कोई उद्देश्य पूर्ण नहीं होता। तो मूल रचना के चयन के लिए इस बात पर ध्यान रखना जरूरी है कि वह कृति सफल हो, उसका जो नाटककार है वे महान व्यक्ति हो और रचना जो हो वो समसामयिक विषयों से जुड़ी हुई हो, वो हर काल में, हर समय में, हर वातावरण, हर परिवेश के लिए उपयुक्त हो। और जिस कृति का वे अनुवाद लक्ष्य भाषा में करने जा रहा है उस लक्ष्य भाषा के लिए वह कृति अनुकूल हो। जैसे शेक्सपियर के नाटक हैं, इब्सन के नाटक हैं, इब्सन का the wild duck, the ghost, इस नाटक का एक सफल अनुवाद हुआ। इसी तरह से ब्रेख्त के नाटक थे, मदर करेज, या मिलर का नाटक था the death of a salesman, या इलियट के नाटक द कॉकटेल पार्टी, या इसी तरह से ये तो अंग्रेज़ी यूरोपीय नाटकों के अनुवाद की बात हुई। इसी तरह से हमारे जो संस्कृत के नाटक थे उनको चुना गया अंग्रेज़ी में अनुवाद करने के लिए या अन्य भारतीय भाषाओं में अनुवाद करने के लिए। तो कालिदास के नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम है, जैसे मालविका अग्निमित्रम है, या विक्रमोर्वशीयम नाटक है, या भास के नाटक हैं, या भवभूति का उत्तर रामचरित है, या मुद्रा राक्षस नाटक विशाख दत्त का जो राजनीति परक नाटक है। तो इस प्रकार के नाटकों का चयन करना जो लोकप्रिय नाटक है। या जैसे देखिए आप बंगला में शरद चंद्र का साहित्य है, अब शरद चंद्र का साहित्य विश्व भर में प्रसिद्ध है और उसका अनेक भाषाओं में अनुवाद हुआ। तो इस तरह से मूल रचना का जब चयन करना है तो ये देखना आवश्यक है कि वह कृति कालजयी कृति हो, जो वर्तमान परिप्रेक्ष्य में उतनी ही सार्थक कृति हो।
अब इस अनुवाद करने के लिए उसका लाभ क्या है? उसका लाभ ये है कि लक्ष्य भाषा में साहित्य की समृद्धि होती है। मान लिया अंग्रेजी में कोई सुंदर रचना है या जापानी में कोई अच्छी रचना है, अच्छा नाटक लिखा गया, तो उसका अगर Hindi में अनुवाद किया जाता है तो Hindi साहित्य की में समृद्धि होती है। Hindi साहित्यकार जो है उस रचना से प्रेरणा प्राप्त करते हैं, उस रचना से पाठक को भी लाभ होता है। और लक्ष्य भाषा के पाठक एवं दर्शक दोनों की जिज्ञासाओं का समाधान होता है। पाठक और दर्शक इसलिए कहा कि नाटक जो विधा है वो दृश्य विधा भी है और पाठ्य विधा भी है। नाटक पढ़ने के लिए भी लिखे जाते हैं और रंगमंच की दृष्टि से भी लिखे जाते हैं, तो इसलिए वो पाठकों के लिए भी और दर्शकों के लिए भी दोनों की जिज्ञासा का समाधान करने वाली हो। और अनुवाद का जो कार्य है, किसी भी कृति का दूसरी भाषा से, विदेशी भाषा से या भारत की अन्य भाषाओं से लक्ष्य भाषा में अनुवाद करने से देश विदेश के बीच में अनुवाद जो है वो सेतु का कार्य करता है। दोनों साहित्यों में एक परस्पर जोड़ने का काम करता है, दोनों की संस्कृति को मिलाता है। तो इस तरह से मूल रचना का चयन ये पहली शर्त है और जिसके लिए अनुवादक की रुचि, उसकी प्रतिभा, उसकी विषय में प्रवीणता अनिवार्य है। उसके लिए मूल कृति जिसका चयन किया जाए वो लोकप्रिय हो, ये देखना अनिवार्य है। कथानक की प्रासंगिकता, अब ये दूसरा कृत है कि कथानक जो है अनुवाद के लिए जो कृत रचना ली जा रही है, तो ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि मूल वस्तु की, मूल कृति की कथा वस्तु प्रासंगिकता से युक्त हो। सामयिकता के संदर्भ में लक्ष्य भाषा के पाठकों, दर्शकों के अनुरूप हो। अनुवादक ऐसी रचना का चयन करे जिसका कथानक सार्वभौमिक हो। इससे प्रत्येक वर्ग का पाठक और दर्शक वर्ग आसानी से समझकर उसे आत्मसात कर सकता है। अंग्रेजी और ग्रीक के अधिकतर नाटकों को प्रायः उनकी ऐतिहासिक अथवा साहित्यिक समृद्धि के आधार पर ही चुना जाता है। जैसे शेक्सपियर के नाटक चुने गए। Hindi में इन नाटकों का प्रारंभ तो पारसी रंगमंच से हुआ था। मंचन के दृष्टि से ये नाटक खेले गए थे सिर्फ मनोरंजन की दृष्टि से, परंतु बाद में आगे चल करके जब Hindi में नाट्य विधा का विकास हुआ तो शेक्सपियर के नाटकों को पुनः उनका अनुवाद किया गया और उनमें अनुवाद के पीछे उद्देश्य था इन नाटकों में विद्यमान मानवीय सहानुभूति, मानवीय अनुभूति। तो इस मानवीय अनुभूति के को केंद्र में रखते हुए ही शेक्सपियर के नाटकों का अनुवाद भारतेंदु युग में अधिकांशतः हुआ। इसी तरह से बर्नार्ड शॉ का नाटक दी एप्पल कार्ट, इसका चयन किया गया क्योंकि ये राजनीति परक नाटक था। राजनीति में लोकतंत्र प्रणाली के गुण दोषों जैसे तथ्यों की सार्वभौमिकता एवं भारतीय संदर्भ में समकालीनता को ध्यान में रख करके इस नाटक का Hindi में अनुवाद किया गया। राजनीति परक था और भारत की पृष्ठभूमि में, भारत की परिस्थिति में वे सार्थक भी था, तो उस नाटक को चुना गया। इसी तरह से स्पेन के एक नाटककार हुए लोरका, और लोरका का एक प्रसिद्ध नाटक था येरमा, और ये नाटक बांझपन पर था, स्त्री के बांझपन पर था। और ये समस्या ऐसी है जो हर देश विदेश में जूझना पड़ता है, स्त्री को इसमें से जूझना पड़ता है, और भारत की स्थितियों परिस्थितियों में तो ये और भी अधिक सार्थक था। तो इस नाटक का Hindi में कई नाटककारों ने अनुवाद किया। पंजाब के संदर्भ में किया किसी ने अनुवाद तो उस स्त्री को पंजाब की जटनी के रूप में प्रस्तुत कर दिया। किसी दूसरे ने अनुवाद किया तो उस नाटक की नायिका को उसने कुमाऊं के क्षेत्र की एक स्त्री के रूप में चित्रित कर दिया। तो मूल समस्या जो बांझपन की समस्या थी उसको आधार बनाते हुए इस नाटक का Hindi में अनेक अनुवाद इसके किए गए। इसी तरह से द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोपीय नाटकों में हम देखते हैं कि एक बड़ा परिवर्तन दिखाई देता है। उन यूरोपीय नाटकों में अनैतिकता, उन्मुक्त सेक्स, प्रेम, धार्मिक अनास्था, व्यक्तित्व विघटन, दाम्पत्य जीवन का तनाव, अलगाव, निराशा आदि विषयों की प्रधानता देखने में आती है। अब जब ये विषय आए तो नाटक जो है इन्हीं विषयों पर लिखे गए यूरोप में। और स्वतंत्रता के पश्चात भारत में भी जो स्थितियां परिस्थितियां बनी उनमें भी भारत के लोगों को भी इन सब से जूझना पड़ा। यहाँ पर भी उसी तरह से अनैतिकता का या उन्मुक्त प्रेम का या इसका धार्मिक अनास्था का या व्यक्तित्व विघटन का इन सब परिस्थितियों से भारत के, भारतवासियों को भी जूझना पड़ा। तो वही जो यूरोपीय नाटक जो थे वो हमारे संदर्भ में, हमारे वातावरण में भी प्रासंगिक जान पड़े। तो अनेक नाटककारों ने उन यूरोपीय नाटकों का Hindi में अनुवाद किया और इसका परिणाम ये हुआ कि उन नाटकों को देख करके, उन नाटकों को समझ करके भारतीय नाटककार भी, जो Hindi के नाटककार थे, वो भी इस तरह की नाट्य रचना करने में प्रेरित हुए, उनको भी उसका प्रणाम। इसी के साथ मूल रचना के चयन में अनुवादक के लिए एक आवश्यक गुण और चाहिए, अभिनेयता के गुणों से संपन्न। अब नाटक मूलतः दृश्य विधा है, मंच पर मंचित किया जाता है, तो नाटक में अभिनय के, अभिनयता के, रंगमंचीयता के सभी गुण हैं। जो नाटक उन अभिनयता के गुणों से संपन्न है उसी रचना का चयन अनुवादक करे। जो रचना मंच पर अभिनीत नहीं हो सकती, जो केवल पाठ्य रचना है, जो केवल एक साहित्य समृद्धि के उद्देश्य से लिखी गई है, उस रचना का चयन ना करे, अपितु वो रचना ले जिसमें अभिनयता के सभी गुण विद्यमान हो। तो इस तरह से मित्रों हमने देखा कि नाटक अनु, का अनुवाद करने के लिए अनुवादक जब मूल रचना का चयन करता है तो उसे किस-किस बातों का ध्यान रखना पड़ता है। अब अनुवाद के लिए जब रचना का चयन हो गया, जो पहला प्रक्रिया, प्रक्रिया का पहला सोपान है, उसके पश्चात अगला आता है, अगले सोपान की हम बात करें तो रचना के चयन के बाद उसके पाठ विवेचन की बात आती है कि पाठ का विवेचन विश्लेषण करना। अनुद्य रचना जिसका अनुवाद किया जाना है, अनुवाद करने से पूर्व संपूर्ण पाठ्य सामग्री को अनुवादक को पढ़ना और समझना अनुवाद प्रक्रिया का अनिवार्य अंग है। अनुरा-, अनुवादिक जो रचना जिसका अनुवाद किया जाना है उसका मूल विषय क्या है, नाटककार का मंतव्य क्या है, रचना का परिवेश क्या है, रचना का शिल्प क्या है, अनुवादक के लिए इनको जानना अति आवश्यक है। नाटककार का मंतव्य कि वो किस उद्देश्य से नाटक की रचना कर रहा है और वो जो नाटक लिखा गया है वो किस परिवेश में लिखा गया है, उसको ध्यान में रखें और उस नाटक विशेष के शिल्प पक्ष क्या विशेषताएं हैं। तो इन तीनों बातों को अनुवादक ध्यान में रखे तभी वे अनुवाद प्रक्रिया की ओर आगे बढ़ सकता है। अनुवादक के लिए इन तीनों का जानना अति आवश्यक है। अनुवादक जब मूल रचना पढ़ता है तो उसके लिए उस रचना में निहित सांस्कृतिक, पौराणिक, ऐतिहासिक अथवा अभिनव संकल्पना के शब्दों की पहचान और उसका संदर्भों के अनुसार अर्थ निर्धारण अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। अब अनुवादक जब रचना को पढ़ता है, पाठ विवेचन में करना ही उसको यही है कि सबसे पहले वो पूरे नाटक को भली भांति पढ़ जाए, अच्छे से पढ़ जाए। और पढ़ते हुए तीन बातें उसने मुख्य ध्यान में रखनी है। नाटककार का उद्देश्य, उसका मंतव्य क्या है, रचना किस परिवेश में लिखी गई है, उसकी क्या वातावरण है और नाटक का शिल्प क्या है। इनको ध्यान में रखते हुए जब वो पूरे नाटक को उसके ऐतिहासिक, उसके सांस्कृतिक, उसके सांस्कृतिक संदर्भों को ध्यान में रखते हुए उसको पढ़ता है और अभिनव संकल्पना के शब्दों की उसमें से पहचान करता है और उस संदर्भ में, उस संदर्भ के अनुसार वे उस रचना के अर्थ निर्धारण को करते हैं। और ये अर्थ निर्धारण अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है। जब रचना का अनुवाद करना है तो अनुवाद का अर्थ, नाटक के अनुवाद का अर्थ केवल शब्दानुवाद नहीं है। यहाँ शब्द महत्वपूर्ण नहीं है, यहाँ पूरा परिवेश, पूरा शिल्प, संवाद, उसका अर्थ, उसका पूरा संदर्भ महत्वपूर्ण है। तो नाटक पूरे को पढ़ करके उसका विवेचन, उसका विश्लेषण करते हुए अनुवादक को उस रचना का अर्थ निर्धारण करना, ये उसकी प्रविधि का, उसकी प्रक्रिया का मुख्य सोपान होता है। और ये वही नाटककार, वही अनुवादक कर सकता है जो प्रतिभा संपन्न है, जो अनुभवी है, जो ज्ञान संपन्न है, जिसको नाटक के अनुवाद करने का एक पर्याप्त, एक लंबे समय का अनुभव है। और जितना अधिक अनुभव उसका नाटकों का होगा, नाटक के अनुवाद करने का होगा, वह अनुवादक उतना ही कृति के साथ न्याय कर पाएगा। और कई बार देखा गया है कि अनुवाद मूल कृति के समकक्ष दिखाई देता है और कई बार तो मूल कृति से भी अच्छा अनुवाद हो जाता है, क्योंकि जब निर्देशक उसको रंगमंच पर अभिनीत करते हैं तो अक्सर निर्देशकों ने कहा कि ये जो मूल कृति थी, अनुवाद तो उससे भी बढ़िया आ गया। तो यही अनुवादक के व्यक्तित्व की, उसकी अनुभवित होने की, उसके गुणों की, उसकी प्रतिभा की पहचान होती है। तो मूल रचना के चयन के पश्चात प्रक्रिया के दूसरे सोपान के रूप में आता है पाठ का विवेचन। इसी तरह से पाठ का विवेचन, उसका अर्थ निर्धारण करने के बाद तीसरा सोपान आता है समुचित समतुल्यता।
समुचित समतुल्यता, अनुवाद में समतुल्यता वास्तव में एक सैद्धांतिक अवधारणा है। अनुवाद कभी मूल नहीं होता, अपितु मूल जैसा बनने का प्रयास होता है। किसी भी शब्द के प्रसंगानुसार कई अर्थ और भाषिक पर्याय होते हैं और पर्याय समानार्थी नहीं होते। भाषाओं की प्रकृति भी पृथक होती है, इसलिए भाषाओं के समानार्थी शब्द परस्पर समरूप नहीं, समतुल्य होते हैं। इस प्रकार अनुवादक स्रोत भाषा के समतुल्य शब्द लक्ष्य भाषा में प्रयोग करता है। नाटक के अनुवाद की प्रक्रिया में अनुवादक के लिए सर्वप्रथम आवश्यक हो जाता है नाटक की कथा वस्तु को समझना। सबसे पहले वो देखता है कि नाटक की कथानक क्या है, नाटककार का मूल विषय, उसका मूल उद्देश्य, उसकी मूल संवेदना क्या है। तो कथा वस्तु को वो सबसे पहले समझता है। फिर उस कथा में, उस प्लॉट में के अनुरूप उपयुक्त शब्दों का चयन करना कि किस शब्द के लिए कौन सा प्रतिशब्द लक्ष्य भाषा में उपयुक्त रहेगा, उन शब्दों की खोज करना। और उसके पश्चात संदर्भ के अनुसार नाटक का जो विषय है और जो संदर्भ है, उस संदर्भ के अनुरूप शब्दों का चयन करना। अब ये जो शब्दों का चयन किया जाता है, जैसा कि अभी मैंने आपसे बताया कि कोई भी शब्द किसी दूसरे शब्द का एकदम पर्याय नहीं होता, वो समरूप नहीं होता, उसके लिए समतुल्य शब्द की बात की जाती है कि स्रोत भाषा में वे शब्द जिस अर्थ को बताना चाह रहा है, जिस अर्थ की ओर संकेत कर रहा है, लक्ष्य भाषा में उसी संदर्भ को लेकर के कौन सा शब्द उचित रहेगा, कौन सा शब्द उस संदर्भ के अनुसार उपयुक्त रहेगा, तो उन संदर्भ के अनुसार शब्दों का चयन करना ये अनुवादक के लिए अगली कड़ी हो जाता है। और फिर अब हर भाषा की अपनी एक संस्कृति होती है, अपने एक सामाजिक संदर्भ होते हैं, अपनी एक भाषिक संरचना होती है। तो उस सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश जिसमें वह मूल रचना रची गई है, उस परिवेश को देखते हुए अनुवादक लक्ष्य भाषा के सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश को पहले देखता है कि उस परिवेश के अनुरूप कौन सा शब्द उचित रहेगा।
अगर कोई शब्द उचित नहीं प्रतीत होता, कोई ऐसा शब्द समरूप या समतुल्य शब्द नहीं मिल पाता, तो अनुवादक को नए शब्दों का भी गठन करना पड़ता है, उसे अलग से शब्द भी बनाना पड़ता है। और नए शब्द का गठन करता है तो अनुवादक को पाद टिप्पणी में या पृष्ठ में उसकी व्याख्यायित भी करने की आवश्यकता हो जाती है, क्योंकि सांस्कृतिक परिवेश में, सामाजिक परिवेश में, लक्ष्य भाषा में उसका समतुल्य शब्द नहीं मिल पा रहा। जैसे Hindi से अंग्रेजी में अनुवाद करना है, अब चौक पूरना शब्द है, हल्दी लगाना शब्द है, तो इनके लिए, क्योंकि ये भारतीय संस्कृति के शब्द हैं, इनके अपने सांस्कृतिक प्रतीकात्मक अर्थ हैं, जिसका अनुवाद दूसरी भाषा में करना, अगर जैसे भारतीय भाषाओं में करना है तो वो सम संस्कृति की भाषाएं हैं। मान लिया Hindi से बंगला में करना है या Hindi से गुजराती में करना है तो इन शब्दों के समतुल्य शब्द मिल सकते हैं। पर अगर Hindi के किसी नाटक का किसी विदेशी भाषा में, यूरोपीय भाषा में अनुवाद करना है तो वहाँ ऐसे सांस्कृतिक चौक पूरना या मांग भरना, तिलक लगाना, तो इनके लिए उपयुक्त शब्द अगर नहीं मिलते हैं तो अनुवादक उन शब्दों का, नए शब्दों का लक्ष्य भाषा में के अनुसार गठन करता है। और इसके अतिरिक्त पात्रों के व्यक्तित्व के आधार पर, क्योंकि पूरे नाटक जो है वो संवाद रूप में चलता है और संवाद पात्रों के, अब पात्र का जैसा व्यक्तित्व है उसके अनुसार ही संवादों का अनुवाद करना। एक ही भाषा शैली पूरे नाटक में नहीं चल सकती। अगर पात्र निम्न वर्ग का है तो उसकी भाषा का स्तर भिन्न होगा, अगर पात्र उच्च वर्ग का कोई राजा महाराजा, कोई ऐतिहासिक पात्र है तो उसकी भाषा का स्तर भिन्न होगा। पात्र कोई बच्चा है, छोटा बच्चा है तो बच्चे की भाषा का स्तर भिन्न होगा। तो इस तरह से पात्रों के व्यक्तित्व के आधार पर संवादों का अनुवाद करना, और इन सब के लिए अनुवादक को समुचित समतुल्यता का ध्यान रखना होता है, उसे ऐसे समतुल्य शब्दों का चयन करना होता है। और ये नाट्य अनुवाद में अनुवादक के लिए एक अनिवार्यता हो जाता है। अगर वे समतुल्य शब्दों का चयन नहीं कर पाता तो अनुवाद मूल कृति से, उसके भाव से बहुत पीछे छूट जाता है। तो इसी तरह से जब मूल रचना का चयन कर लिया, जब उसके पाठ विवेचन हो गया, समतुल्य शब्दों का चयन भी कर लिया, अनुवादक ने अपना एक पूरा अनुवाद, रचना का अनुवाद तैयार कर लिया, एक प्रारूप तैयार कर लिया। अब प्रारूप तैयार करने के पश्चात अगला जो सोपान है वो होता है पुनरीक्षण एवं मूल्यांकन का। पूरे प्रारूप को तैयार करने के पश्चात उसकी मूल पाठ के साथ तुलना की जाती है। जो एक कच्चा मसौदा, एक प्रारूप तैयार हुआ, उस प्रारूप का मूल पाठ के साथ तुलना करना और आवश्यकता अनुसार उसका पुनर्गठन किया जाता है। फिर उसका पुनरीक्षण और पुनर्मूल्यांकन किया जाता है। ये पूरी प्रक्रिया अनुवाद को मूल के सदृश अथवा समतुल्य बनाने की कोशिश होती है। अनुवादक को पता नहीं कितनी बार अपने अनुवाद के प्रारूप में काट छाट करनी पड़ती है। पहली बार जब उसने पाठ पढ़ा तो उसको जो अर्थ समझ में आया उसके आधार पर उसने जब उसका अनुवाद किया, और जब दोबारा पढ़ता है, तीसरी बार पढ़ता है, चौथी बार पढ़ता है, तो अर्थ की अनेक छवियां उसके सामने खुलती चली जाती हैं। और जब अनेक छवियां उसके सामने आती हैं, अनेक स्तर आते हैं, तो उसे अपना ही किए हुए अनुवाद में बार-बार काट छांट करनी पड़ती है। और जब अंतिम प्रारूप तैयार करना है तो अंतिम प्रारूप तैयार करते समय उससे पहले उसे यह देखना है कि जो उसने अनुवाद किया है वो उस परिवेश के अनुकूल है, वह अनुवाद जो लक्ष्य स्रोत भाषा की संस्कृति है उसको लक्ष्य भाषा में पूर्ण रूप से अनुवाद करने में, पूर्ण रूप से प्रस्तुत करने में समर्थ हो पाया है, उसके शब्द उस संस्कृति को बताने में संभव हो पा रहे हैं। पात्रों, पात्रों के संवाद को ध्यान में रखते हुए कि जो उसने अनुवाद किया है वे पात्रों के व्यक्तित्व को प्रस्तुत कर रहा है, पात्रों का व्यक्तित्व उससे उभर कर आ रहा है, या पात्रों की जो भाषा है पात्रों के अनुरूप, उनके व्यक्तित्व के अनुरूप भाषा में वे विभिन्न स्तर मूल कृति के अनुसार हो पाए हैं या नहीं। अनुवाद का शिल्प और मंचीयता की दृष्टि से, रंग निर्देश आदि की दृष्टि से क्या वे अनुवाद मूल कृति के भाव को, उसके विचार को, उसके भाव जगत को प्रस्तुत करने में सक्षम हो पाया है। तो इस तरह से मित्रों, नाटककार जब अनुवादक जब नाटक का अनुवाद करता है तो नाट्य अनुवाद करते हुए उसे इस प्रविधि का पालन करना पड़ता है। मूल रचना के चयन से लेकर उसका पाठ विवेचन, उसके लिए समतुल्य शब्दों की खोज और उसके बाद उसका पुनरीक्षण, उसका मूल्यांकन, उसका प्रारूप को अंतिम रूप प्रदान करने तक इस सारी प्रक्रिया से गुजरना होता है। और अनुवादक यदि इस पूरी प्रक्रिया को अपनी प्रतिभा से सही तरीके से उपयुक्त शब्दों का चयन करते हुए कर पाता है तो अनुवाद मूल रचना से के लगभग बराबर हो जाता है और उस कृति का लाभ दर्शकों को, पाठकों को मिलता है। पूरी लक्ष्य भाषा में उस साहित्य में समृद्धि प्राप्त होती है। तो इस तरह से मित्रों, आज हमने नाटक के अनुवाद की प्रवृत्ति, उसकी प्रक्रिया को जाना। धन्यवाद।
मैम शुरू हो गया, मैम शुरू हो गया।
मित्रों, अभी हमने पिछले व्याख्यान में चर्चा की थी Natya Anuvaad ki Pravidhi की, उसकी प्रक्रिया की। अब हम इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए अब हम चर्चा करेंगे कि अनुवादक को नाट्य अनुवाद करते समय किन-किन समस्याओं से गुजरना पड़ता है, उसके सामने वह कौन सी समस्याएँ आती हैं जिसको उसे देखना पड़ता है। और ये मित्रों प्रत्येक अनुवादक के लिए भी लाभकारी रहेगा। जब हम अनुवाद की प्रक्रिया में आगे बढ़े तो हमारे समक्ष इन समस्याओं को आ जाने से हम इन समस्याओं का समाधान कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ये भी आज हम देखेंगे। तो साहित्य में कहानी, उपन्यास, नाटक का अनुवाद, अपने आप में एक दुरूह, एक जटिल प्रक्रिया है और एक चुनौती का काम है, क्योंकि यह एक जटिल, वैविध्यपूर्ण साहित्य विधा है। लिखित रूप में होते हुए भी इसे रंगमंच की प्रक्रिया से गुजरकर दर्शकों के समक्ष पुनः प्रस्तुत होना पड़ता है। नाटक में कविता भी है, कहानी भी है और संगीत भी है, तीनों ही तत्वों का योगदान है। और नाटक केवल पाठ्य विधा नहीं है, वो दृश्य विधा भी है। तो मंच की दृष्टि को भी ध्यान में रखना, दर्शकों को भी ध्यान में रखना और नाटक की विषय वस्तु, पात्रों को ध्यान में रखते हुए, परिवेश को ध्यान में रखते हुए नाटक का अनुवाद करना अपने आप में ही बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य है। यद्यपि काव्यानुवाद भी कठिन कार्य है, सृजनात्मक साहित्य में काव्यानुवाद भी जब किया जाता है तब भी कविता के बिंब, कविता के भाव, उसके प्रतीक को अनुदित करना चुनौतीपूर्ण कार्य है, परंतु नाटक का अनुवाद उससे भी अधिक जोखिम से भरा कार्य है। अब अनुवादक अगर नाटक की पहचान नहीं रखता, अगर अनुवादक स्वयं नाटककार है तो वह नाटक और अधिक अच्छा कर सकता है। और नाटककार अगर मंच के नियमों से, मंच के गुणों को जानता है, मंच के व्यवस्था को, मंच की तकनीक को समझता है, तो वे अनुवाद करने में उसे कम समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो अभी हम चर्चा करेंगे कि नाट्य अनुवाद करते समय किन-किन समस्याओं का सामना अनुवादक को करना पड़ता है। तो सबसे पहली, जैसे मैंने अभी चर्चा की, सबसे पहला यही आता है रंगमंच के व्यवहारिक ज्ञान के अभाव की समस्या। अक्सर देखा ये जाता है कि जो अनुवाद कर रहा है उसे नाटक की विषय वस्तु का तो ज्ञान है, परंतु रंगमंच का व्यावहारिक ज्ञान नहीं है। अनुवाद को इस रूप में किया जाना कि उसमें रंग निर्देश सभी आ जाए, रंगमंच की जो तकनीक है उसको ध्यान में रखते हुए अगर वो अनुवाद किया जाए तो वह अनुवाद श्रेष्ठ अनुवाद होता है और उस अनुवाद को करते हुए अनुवादक को कम समस्या का सामना करना पड़ता है। और अनुवादक के लिए नाटककार होना, केवल कोई नाटककार है और उसमें अनुवादक के गुण नहीं है, वह भी अनुवाद नहीं कर सकता। और कोई अच्छा अनुवादक है पर उसमें रंगमंच के व्यवहारिक ज्ञान नहीं है तो वह भी अच्छा अनुवादक नहीं हो सकता, वह भी नाटक का अनुवाद अच्छी तरह से नहीं कर सकता। तो सबसे पहली जो नाटक का अनुवाद करते समय समस्या आती है वो रंगमंच से जुड़ी हुई है। रंगमंच में प्रकाश व्यवस्था कैसी रहेगी, ध्वनि व्यवस्था कैसी रहेगी, कहाँ से प्रकाश आएगा, किस रूप में आएगा, पात्र को संवाद बोलना है तो वो कितने आकाश भाषित हों, कितने स्वगत कथन हो और वो स्वगत कथन किस रूप में बोले, उसका अनुवाद कैसे किया जाए। जब तक रंगमंच की इन सब रंग निर्देशों का ज्ञान अनुवादक को नहीं है तो उसके सामने अनुवाद करते हुए समस्याएं आ सकती हैं। दूसरी जो समस्या आती है वो होती है रेडियो नाटक और टीवी नाटक के अंतर को ना समझने के कारण। कि रेडियो के लिए जो नाटक लिखे जाते हैं वो श्रव्य नाटक है, उनमें ध्वनि पर ज़्यादा बल रहता है, और टीवी के लिए जो नाटक लिखे जाते हैं वो दृश्य रूप में है, उसमें दृश्य पर आवश्यक ध्यान ज़्यादा रहता है। तो इन दोनों तरह के नाटकों के अनुवाद में क्या मूल अंतर है और किस-किस बात पर ध्यान दिया जाना चाहिए, अगर अनुवादक इस बात को नहीं समझता है, अगर वे इन दोनों के अंतर को नहीं समझता है, तो उसके सामने अनुवाद से जुड़ी हुई अनेक समस्याएं आ जाती हैं। इसी तरह से मूल कृति के में अनुवादक के लिए छूट से संबंधित समस्या। अब मूल कृति, मूल नाट्य रचना जिस स्रोत भाषा में है, उसका जब लक्ष्य भाषा में अनुवाद किया जाता है, तो मैंने जैसे कि मित्रों आपको पहले भी कहा कि नाटक का अनुवाद शब्दानुवाद नहीं होता, वे भावानुवाद होता है, वे छाया अनुवाद के रूप में होता है, सारा अनुवाद के रूप में होता है, क्योंकि वहाँ शब्द महत्वपूर्ण नहीं है, वहाँ पूरा परिवेश महत्वपूर्ण है, वहाँ पूरी स्थिति महत्वपूर्ण है, पूरा संस्कृति, पूरा एक भाव जगत महत्वपूर्ण है। तो उस पूरे भाव को, उस पूरे परिवेश को ग्रहण करते हुए अब जब नाटक का अनुवाद किया जाता है तो अनुवादक को कुछ छूट मिलती है, उसके पास कुछ छूट होती है। अब वो छूट कितनी छूट ले सकता है? मतलब कुछ छूट ले, मतलब कुछ ऐसे प्रसंग हैं जो सन, अब अनुवाद करते समय अब संदर्भ के अनुकूल नहीं है, अब वर्तमान परिस्थितियों में वो सार्थक नहीं है, या वो कोई विवाद का विषय हो सकते हैं, तो अनुवादक को छूट होती है कि वे ऐसे प्रसंगों को छोड़ दे। या कुछ ऐसे विषय आ जाते हैं जिनमें परिवर्तन करने से और अधिक लक्ष्य भाषा के लिए लाभकारी हो सकता है, तो नाटक का अनुवाद करते समय अनुवादक उसमें कुछ परिवर्तन भी कर देता है। अब यहाँ ये एक विवाद का विषय हो जाता है कि अनुवादक को कितनी छूट हो, वो नाटक में कितना अंश बदल सकता है, कितना अंश छोड़ सकता है। जैसे एक नाटक था गैलीलियो का जीवन, महेश दत्त ने ब्रेख्त के नाटक का अनुवाद किया गैलीलियो का जीवन, और इस शीर्षक से जब उसका अनुवाद हुआ तो उन्होंने उस नाटक में एक दृश्य आता है, दसवां दृश्य आता है, जिसमें गैलीलियो जो है बाइबल के, बाइबल को फाड़ने का काम करता है, तो बाइबल भंजक के रूप में दिखाया जाता है। अब ये दृश्य वर्तमान संदर्भ में विवादास्पद हो सकता था, उस पर किसी तरह का विवाद ना हो तो महेश दत्त ने नाटक में से इस अंश को, इस दृश्य को निकाल दिया। तो इस तरह से नाटक का अनुवाद करते समय अनुवादक के पास एक ये समस्या होती है कि वो कितनी छूट ले, कितना अंश उसको बदल दे। ये विवाद का विषय है कि हम ऐसे प्रसंगों को छोड़ दें या उन्हें तोड़ मरोड़ कर पेश करें जो आज की समसामयिकता से, आज के संदर्भों में मेल नहीं खाते। तो इस तरह से एक ये भी समस्या अनुवादक के सामने आती है। अगली जो नाटक के अनुवाद करने से जुड़ी हुई समस्या है वे है मध्यस्थ भाषा के माध्यम से अनुवाद करने पर अर्थ निर्धारण की समस्या। मित्रों, मध्यस्थ भाषा का माध्यम से क्या अभिप्राय है, इसको हम समझते हैं कि मूल रचना, मूल कृति जिस भाषा में लिखी गई है, सीधा उस भाषा से अनुवाद ना करके हम उसे किसी अन्य भाषा के माध्यम से अनुवाद करें। जैसे कोई जापानी नाटक है या इटालियन नाटक है या स्पेनिश नाटक है, उस नाटक का पहले अंग्रेजी में अनुवाद किया जाए और फिर अंग्रेजी से उसका Hindi में अनुवाद हो। तो इस तरह से अंग्रेजी भाषा वहाँ मध्यस्थ भाषा बन करके आएगी। तो अंग्रेजी भाषा के माध्यम से, उस मध्यस्थ भाषा के माध्यम से अनुवाद जब किया जाता है तो अर्थ निर्धारण की समस्या आती है। जैसे ब्रेख्त के नाटक थे, सार्त्र के नाटक, कामू के नाटक, चेखव के नाटक, इब्सन आदि के नाटक, अब ये पहले अंग्रेजी में अनुदित हुए। अब जब अनुवादक ने मूल भाषा से अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किया तो उसने छूट ली होगी, उसने शब्दों के समतुल्य जो शब्द बनाए वो अंग्रेजी भाषा के अनुरूप बनाए, और अब वो नाटक जब अंग्रेजी में अनुदित हुआ तो वो मूल रचना से काफ़ी हट गया, मूल रचना से उसकी संस्कृति में कुछ परिवर्तन आया। अब जब उसका Hindi में अनुवाद किया जा रहा है तो हम अनुवाद कर रहे हैं अंग्रेज़ी को देखते हुए, तो अंग्रेज़ी की संरचना, भाषिक संरचना, भाषिक प्रकृति भिन्न है, और जब Hindi में अनुवाद किया जाएगा तो वहाँ फिर वही परिवर्तन, वही समतुल्य शब्द, वही अर्थ निर्धारण की समस्या। तो इस तरह से मध्यस्थ भाषा से होते हुए जब मूल कृति का अनुवाद तीसरी भाषा के रूप में आता है सामने, तो उसमें कई बार अर्थ का अनर्थ होने की भी संभावना रहती है। जैसे मित्रों, शरद चंद्र के उपन्यास हैं, शरद चंद्र का साहित्य है, अब वो बंगला में साहित्य है। अब बंगला कोई Hindi भाषी है, अब वो बंगला नहीं जानता है, तो शरद चंद्र के साहित्य का जब अंग्रेज़ी में अनुवाद हुआ और अंग्रेज़ी अनुवाद को देख करके फिर उसका जब Hindi में अनुवाद किया गया तो उसका वह स्तर नहीं रहा। <coughs> तो इस तरह से जब मध्यस्थ भाषा बीच में आती है तो उससे अर्थ निर्धारण की समस्या आती है। <coughs> जैसे आप देखते हैं कि हर भाषा की अपनी एक संस्कृति है, अपनी एक पहचान है, और उस परिवेश को ध्यान में रखते हुए मूल रचनाकार जो है, नाटककार, <clears throat> वो शब्द लेता है। उदाहरण के लिए जैसे Hindi में नाटक है, कोई रचा जा रहा है तो वहाँ सावन के महत्व को बताया जा रहा है, सावन आएगा और वर्षा होगी, बादल घुमड़ के आएंगे। <clears throat> इन सब का महत्व हमारे यहाँ तो है, क्योंकि लंदन वालों के लिए वहाँ तो धूप निकलेगी तो मज़ा आएगा, जबकि यहाँ ऐसा नहीं है। तो मध्यस्थ भाषा के माध्यम से अनुवाद करने पर अनेक भ्रांतियाँ उत्पन्न होने की संभावनाएं रहती है। इसी तरह से आर्थर मिलर का एक नाटक है the death of a salesman. और जब अमेरिकी लोग नए सपनों, नई दुनिया की तलाश में अलास्का की ओर पलायन कर रहे थे, लगभग वैसी ही स्थिति भारत के विभाजन के समय थी। अनुवादक ने अनुवाद अनुवादक हैं अरविंद कुमार, उन्होंने जब मिलर के इस नाटक का अनुवाद किया तो उन्होंने उस जो सेल्समैन है उसको लाहौर से आए रामदास कपूर के रूप में प्रस्तुत किया। अब रामदास कपूर एक शरणार्थी है जो दिल्ली के राजेंद्र नगर में होजरी का, नेटवेयर का काम करता है।
और भारत में भी विभाजन की त्रासदी को झेलते हुए शरणार्थियों ने आकर के किस रूप में एक अपने आप को स्थापित करने का प्रयास किया और किन किन संघर्षों से वे निकले, तो इसको दिखाने के लिए मिलर के जो नाटक था the death of a salesman, उसका अनुवाद भारतीय परिवेश के अनुरूप किया। तो जो मध्यस्थ भाषा है उस भाषा का अगर सहारा ना लिया जाए और सीधे सीधे मूल भाषा से जो स्रोत भाषा है उसका लक्ष्य भाषा में अनुवाद किया जाए तो अर्थ निर्धारण की समस्या का समाधान किया जा सकता है। तो प्रयास अनुवादक का यही रहे कि वो रचना उसी का चयन करे जिसकी स्रोत भाषा का उसे पूर्ण ज्ञान हो, मध्यस्थ भाषा का प्रयोग न करना पड़े। इसी तरह से नाटक के अनुवाद करते हुए एक अन्य समस्या जो आती है वह आती है सांस्कृतिक परिवेश को लेकर के। मूल रचना के सांस्कृतिक परिवेश को लक्ष्य भाषा में सुरक्षित रखने की समस्या। अब लक्ष्य भाषा का प्रचलित रूप में प्रयोग करना, युग विशेष का बोध कराने का प्रयास करना या दोनों का सम्मिश्रण, ये नाटककार के अनुवाद कर अनुवादक के सामने मूल मुद्दा होता है कि वो सांस्कृतिक परिवेश को लक्ष्य भाषा में जब उतार रहा है, जब स्रोत भाषा की जो संस्कृति है, जो सांस्कृतिक परिवेश है, उसको जब लक्ष्य भाषा में प्रस्तुत करना है तो उसके सामने तीन विकल्प हैं। या तो वो लक्ष्य भाषा में जो उस संस्कृति के अनुरूप प्रचलित प्रयोग है उनको अपनाए, मतलब जो मान लिया किसी इटालियन नाटक का अनुवाद कर रहा है और इटालियन संस्कृति से भिन्न जो लक्ष्य भाषा हिंद भारत की संस्कृति के अनुरूप जो प्रचलित प्रयोग हैं वो उनको अपना ले, या वो युग विशेष का बोध कराने वाले शब्दों का प्रयास प्रयोग करे, या दोनों का सम्मिश्रण कर दे कि जो युग विशेष से जुड़ा हुआ भी हो और जिनका प्रयोग प्रचलन में भी हो उन दोनों को जोड़ दे। तो इस तरह से सांस्कृतिक परिवेश को, जो मूल स्रोत भाषा की जो संस्कृति है, जो सांस्कृतिक परिवेश है, उस परिवेश को लक्ष्य भाषा में किस सीमा तक सुरक्षित रखे, किस सीमा तक वो उसमें परिवर्तन ले आए, ये उसके सामने एक समस्या आ जाती है। और श्रेष्ठ अनुवादक वही है जो स्रोत भाषा की, मतलब जिसमें मूल नाट्य रचना हुई है, उस परिवेश को अपने लक्ष्य भाषा के परिवेश के साथ मिलाते हुए इस रूप में अनुवाद करे कि अंतर प्रतीत भी ना हो, लगे ही ना कि दो भिन्न भिन्न संस्कृतियों से जुड़ा हुआ है। जैसे मैंने अभी आपको मिलर के नाटक का संदर्भ बताया, the death of a salesman, कि किस तरह से अरविंद कुमार ने उसको भारतीय संस्कृति से जोड़ दिया, क्योंकि जो समस्या अमेरिका में थी, पलायन की समस्या और विभाजन की समस्या जिससे वो अलास्का की ओर पलायन कर रहे थे, वही समस्या भारत विभाजन के समय में भारत में भी आई। तो पात्र का नाम बदल करके और उसकी उसी समस्या को भारतीय परिवेश के अनुरूप प्रस्तुत कर दिया। तो इस तरह से मूल रचना के सांस्कृतिक परिवेश को लक्ष्य भाषा में किस तरह से अनुवादक सुरक्षित रख सकता है, ये उसके अनुवादक की अपनी योग्यता, उसकी अपनी समझ पर निर्भर करता है। इसी तरह से नाटक का अनुवाद करते हुए एक अन्य समस्या जो नाटककार के सामने आती है, वह आती है स्रोत भाषा में प्रयोग किए गए स्थानीय बोलियों के शब्दों की, आंचलिक शब्दों के समतुल्य शब्दों की। जब नाटककार अपने नाटक में स्लैंग्स का, डायलेक्ट्स का प्रयोग कर लेता है, क्षेत्रीय भाषाओं के बोलियों के शब्दों का प्रयोग करता है, तो लक्ष्य भाषा में उसके समकक्ष शब्दों का मिलना संभव नहीं हो पाता है। कई बार उनके आंचलिक शब्द जो प्रयोग किए गए हैं उनके समतुल्य शब्द लक्ष्य भाषा में नहीं मिल पाते। अब अनुवादक के सामने ये समस्या आ जाती है कि उन आंचलिक शब्दों के लिए, उन स्थानीय बोलियों के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया। शेक्सपियर ने जब नाटक लिखे तो उन स्लैंग्स, बहुत सारे शब्द ऐसे आते हैं जिनके लिए Hindi में पर्याय नहीं, समरूप शब्द नहीं मिलते। तो ऐसे आंचलिक स्थानीय बोलों की लक्ष्य भाषा में उनके समतुल्य शब्द खोजने की समस्या नाटककार के सामने आती है। इसी तरह से एक और जो नाटक का अनुवाद करते हुए समस्या आती है वो है वस्तुओं, व्यक्तियों, स्थानों के नामों के भारतीयकरण की समस्या। अब वस्तुओं का नाम बदल देना, व्यक्तियों का नाम बदल देना, स्थान का नाम बदल देना, उनका भारतीयकरण कर देना, ये भी एक बहुत बड़ा विवाद का विषय है। इस पर भी काफ़ी बहस रहती है कि अनुवादक अनुवाद करते हुए उनके नामों में परिवर्तन करे, ये उनका भारतीयकरण करे या नहीं। जैसे शेक्सपियर के नाटक का जो नाम है, भारतेंदु जब उसका अनुवाद करते हैं तो वो नाटक का नाम ही बदल देते हैं। शेक्सपियर का नाटक था मर्चेंट ऑफ वेनिस, और जब भारतेंदु ने उसका अनुवाद किया तो उसका नाम कर दिया दुर्लभ बंधु। इसी तरह से कॉमेडी ऑफ एरर्स नाटक था तो उसका अनुवाद उन्होंने किया भ्रमजाल के नाम से। ऐसे ही गोपीनाथ एमए जो थे, उन्होंने जब रोमियो जूलियट का अनुवाद किया तो उसका नाम रख दिया प्रेम लीला। तो नाटकों के शीर्षक का भी भारतीयकरण कर दिया गया। केवल नाटक का नाम ही नहीं बदला, नाटक के पात्रों के जो नाम थे उनमें भी परिवर्तन कर दिया गया। जैसे एंटोनियो था तो उसका नाम अनंत कर दिया भारतेंदु ने, बोसैनियो का बसंत कर दिया, शाइलॉक का शैलाक्ष बना दिया, पोर्शिया को पुरश्री कर दिया, जैसिका को जसोदा कर दिया। तो जो पात्रों के नाम थे, क्योंकि उसका Hindi अनुवाद कर रहे हैं, तो भारतेंदु ने इसको ध्यान में, पाठकों को, दर्शकों को ध्यान में रखते हुए उनके लिए बसैनियो नाम, एंटोनियो नाम या पोर्शिया आदि नाम कठिन प्रतीत हुए, तो उन्होंने उनका भारतीयकरण कर दिया दर्शकों की सुविधा के लिए। और इसी तरह से स्थानों के नाम में भी परिवर्तन कर दिया। जो मूल नाटककार है उन्होंने अपने परिवेश में, अपने यूरोप के अनुरूप जैसे नाम रखे, तो इन्होंने भारत की स्थिति को, भारत के सांस्कृतिक परिवेश को, भारत की भौगोलिक स्थिति को देखते हुए उनके नामों में परिवर्तन कर दिया। जैसे वैनिका शब्द प्रयोग करते हैं शेक्सपियर, तो इन्होंने उसका नाम बदल करके वंशपुर कर दिया। ऐसे ही मैरोको, तो भारतेंदु ने मोरकुटी कर दिया, या स्कॉटलैंड को अंग देश के नाम से जोड़ दिया। तो उस परिवेश की जो स्कॉटलैंड की या मैरोको की जो परिवेश है, जो भौगोलिक स्थितियां हैं, उसको ध्यान में ना रख करके भारतेंदु ने उसका भारतीयकरण करते हुए यहाँ की भौगोलिक परिस्थिति के अनुरूप उनका स्थानों का नाम परिवर्तित कर दिया। जैसे फ्रैंकफर्ट था तो उसका नाम फरीदकोट कर दिया, रोम की जगह मालवा का प्रयोग कर दिया। तो अब प्रश्न ये उठता है कि वस्तुओं के, व्यक्तियों के, स्थानों के नामों का भारतीयकरण किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, ये एक विवाद का विषय है। अगर नाम बदल देते हैं तो कितने की सीमा तक बदला जाए, और नहीं बदलते अगर वही रखते हैं नाम, तो भारत के संदर्भ में भारतीय परिवेश संस्कृति के अनुकूल जब मंच पर अभिनीत किए जाते हैं तो पाठकों का, दर्शकों का उनके साथ साधारणीकरण नहीं हो पाता, एक तादात्म्य संबंध स्थापित नहीं हो पाता। तो दर्शकों को ध्यान में रखते हुए, उनकी रुचि को ध्यान में रखते हुए और Natya Anuvaad करते हुए पात्रों के नाम, स्थानों के नाम, व्यक्तियों के नाम का भारतीयकरण कर दिया जाता है।
इसी तरह से जैनेन्द्र ने लियो टॉल्स्टॉय के नाटक the power of darkness का जब अनुवाद किया तो उन्होंने उसका नाम बदल करके पाप और प्रकाश कर दिया। इन्होंने पात्रों के नाम बदलकर उन पात्रों को भी देसी और देहाती नाम उनके रख दिए। तो अब ये भारतीयकरण की समस्या ये भी नाटक के अनुवाद करते समय अनुवादक के सामने आती है। इसके अलावा एक और समस्या जो नाट्य अनुवाद करते हुए आती है वो वही है कि विभिन्न पात्रों के व्यक्तित्व के अनुरूप विभिन्न भाषा शैलियों, भावों के उतार चढ़ाव, बिंबों और प्रतीकों के अनुवाद की समस्या। अब पात्र जब, क्योंकि पूरा नाटक संवाद रूप में चल रहा है और संवाद में पात्रों के हाव भाव, पात्रों की वेशभूषा, उनके अनुभाव, उनके चलने का ढंग, उनके बोलने का ढंग, वो भाषा से अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। उसके स्वर का अनुतान, बलाघात, ये अधिक महत्वपूर्ण है नाटक में। अब इसका अनुवाद अनुवादक कैसे करे, ये उसके सामने समस्या आती है। अब नाटक में बिंब है तो काव्य बिंब भी है और नाट्य बिंब भी है। अनुवादक अगर काव्य बिंब को पकड़ता है तो नाट्य बिंब कहीं पीछे छूट जाता है, और वे नाट्य बिंब को पकड़ने की प्रयास करता है तो काव्य बिंब कहीं झड़ जाता है। तो इस तरह से नाटक का अनुवाद करते समय अनुवादक के सामने उस बिंब का अनुवाद करने की, जो मूल रचना के, जो मूल नाटककार का मंतव्य था, उसका जो एक भाव जगत में एक बिंब था जो उसने अपने नाटक में प्रस्तुत किया है, उसका अनुवाद नाटक के लक्ष्य भाषा में कैसे करे, ये समस्या आ जाती है। इसी तरह से सांस्कृतिक प्रतीकों के अनुवाद की समस्या। अब हर संस्कृति के अपने शब्द हैं, जैसे मैंने बताया कि सौभाग्यवती स्त्री शब्द जब है, अब सौभाग्यवती स्त्री कहना भारत के संदर्भ में अलग, वहाँ लकी शब्द कह देना, एक लकी लेडी, वो उसके साथ नहीं चलेगा। तो उस शब्द या मांग भरना शब्द के लिए उसका अंग्रेजी में अनुवाद किस रूप में किया जाए, या तिलक लगाना, तिलक लगाना और बिंदी लगाना दोनों में मूल अंतर है। तो इसी तरह से देखिए, अब जैसे हमारे देवी देवताओं के साथ हमारी आस्था, हमारी श्रद्धा जुड़ी हुई है। अब राम सीता के साथ हमारी जिस तरह से श्रद्धा जुड़ी हुई है, राजा राम कहते हैं या रानी सीता कहते हैं, अगर इस रामायण का फारसी में अनुवाद किया जाता है और वहाँ पर राम को बादशाह राम कह दिया जाए या सीता को बेगम सीता कह दिया जाए, तो वहाँ हमारी आस्था में कुछ खटकता है। तो वो हमें इस तरह का पर, चाहे अनुवाद ठीक है, बादशाह राजा रा, के राम की जगह बादशाह राम कहना या रानी सीता की जगह बादशाह बेगम सीता कहना, अनुवाद गलत नहीं है, पर हमारी आस्था, हमारे प्रतीक उसमें वो इस तरह के अनुवाद को गवारा नहीं, एक्सेप्ट नहीं कर पाते, स्वीकार नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से जो हमारे बिंब है, हमारे प्रतीक है और जो भावों में उतार चढ़ाव है, उनके अनुवाद करने की समस्या आती है। और छोटे नाटक में सभी तरह के पात्र हैं। संस्कृत के जो नाटक लिखे गए, संस्कृत में उच्च वर्ग के पात्र संस्कृत बोलते हैं, उसमें जो निम्न वर्ग के पात्र हैं, स्त्री पात्र हैं, कोई मछुआरा है, कोई धोबी है, तो वो प्राकृत बोल रहे हैं। अब प्राकृत के भी अनेक रूप थे, कहीं शौरसेनी प्राकृत बोली जा रही है, कहीं मागधी प्राकृत बोली जा रही है। तो इस तरह से जब एक नाटक में भाषा के विभिन्न स्तर दिखाई देते हैं, तो नाटक का अनुवाद करने वाले को भी भाषा के शिल्प के तरफ ध्यान देखते हुए भाषा के उन विभिन्न स्तरों पर ध्यान देना होता है। उसको देखना होता है कि भाव में कहाँ उतार आ रहा है, कहाँ चढ़ाव आ रहा है, तो कहाँ पात्र के संवाद में किस रूप में उसमें किस शब्द का प्रयोग किया जाए जिससे पता चले कि भाषा में उस भाव को वो पकड़ पाए, उस बिंब को वो ग्रहण कर पाए। तो ये एक समस्या भी है, एक चुनौती भी है अनुवादक के सामने। इसी तरह से मित्रों, नाटक में केवल संवाद ही नहीं होते, नाटक में गीत कविता भी होती है। अब गीतों के अनुवाद की भी समस्या है। अब नाटककार कवि हो ये भी आवश्यक नहीं है, ज़रूरी नहीं है, पर अगर उसमें कविता के सृजन के गुण भी हैं तो उसके सामने ये समस्या कम आएगी, क्योंकि गीत का अनुवाद करना उस रूप में, जैसे अब शेक्सपियर के नाटकों का बच्चन ने भी अनुवाद किया, रघुवीर सहाय ने भी किया, रांगे राघव ने भी किया, तो अब किसी ने गद्यानुवाद किया, किसी ने पद्यानुवाद किया। अब शेक्सपियर ने ब्लैंक वर्ड्स लिए तो बच्चन जब उसका अनुवाद करते हैं तो उन्होंने रोला छंद को भारतीय परिवेश के अनुरूप ढाला, तो वो सफल अनुवाद हुआ। और उसके वह कारंत ने जब उनके निर्देशन में नाटक का मंचन हुआ, जिसमें अमिताभ बच्चन ने स्वयं रोल किया, जिसमें तेजी बच्चन ने भी अभिनय किया, तो कारंत ने उनके शब्दों में कि ये नाटक सर्वश्रेष्ठ अनुवाद उसका हुआ है शेक्सपियर के नाटक का। तो इस तरह से अगर कोई नाटक का के अनुवाद को जब अपने सामने रखता है और वो उसके शिल्प के पक्ष को, भाषा के पक्ष को, अभिनयता रंगमंचीयता के पक्ष को सामने रखता है, तो अनुवाद करते हुए जो समस्याएं आती हैं उनका वे सफलतापूर्वक समाधान कर सकता है। धन्यवाद।
और इस साथ हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. Vineeta Kumari का। मित्रों, हम यही चाहते हैं कि आप अपने सुझाव, प्रतिक्रिया या फिर किसी प्रकार का प्रश्न हमारे साथ साझा कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. आप सभी से फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार विनीता जी।
नमस्कार।